जय हिंद दोस्तों, Anil sir ITI YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अभी UPL UPL utility power tech limited जो कि एनटीपीसी का, का है, जो एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। आपको हम बता देते हैं लिंक और आपको download करना बता देते हैं किस तरह से download करेंगे। और आपको हम बहुत सारी जानकारी हम पिछले वीडियो में दे दिए थे, आज के इस वीडियो में आपको बता देंगे, तो जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको career Anil sir I T I dot in इस वेबसाइट पर आना होगा, ठीक है। इस वेबसाइट पर आइएगा, उसके बाद आपको आना होगा किस करियर पर, गूगल पर सर्च कीजिए Anil sir I T I dot in, उसके बाद करियर ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर आपको हर एक ऑप्शन मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे एक बार आके ओपन कर दीजिए। ओपन करने के बाद नीचे की तरफ आएगा तो आपको देखिए को मिलेगा एडमिट कार्ड। नीचे की तरफ देखिए तो जितने भी एडमिट कार्ड आएगी आने वाला समय में उस सारा एडमिट कार्ड यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो UPL MAUDA loco pilot का एडमिट कार्ड यहाँ से download कर सकते हैं। हम आपको पहले ही इसका लिंक दे दिए थे और अगर आपने देखा हो तो आपको download हो चुका होगा, नहीं हुआ हो तो यहाँ पे download कर ले। देखिए आज से स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे download कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए आपका जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, एग्जाम में आईटीआई के लेवल से क्वेश्चन होते हैं, तो आप यहाँ से जाके download कर सकते हैं बुक और वहाँ से तैयारी कर सकते हैं। फिलहाल हम बात कर रहे हैं सिर्फ एडमिट कार्ड कैसे download करेंगे। बुकों के बारे में डिस्क्रिप्शन में आप एक वीडियो दे देंगे, उसके बारे में सारी डिटेल्स दे देंगे दे देंगे। डेट दिए हुए पहले से ही कि आपके एग्जाम में क्या पूछे हैं, कहाँ से पूछे जाएँ, कैसे पूछे जाते हैं, निगेटिव मार्किंग है कि नहीं, सारी जानकारी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक here करें तो आप यहाँ पे एडमिट कार्ड के लिए एप्लीकेशन नंबर पूछा जाएगा। तो हमें यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर और यहाँ से और आपका डेट ऑफ बर्थ, दो चीज़ आपके यहाँ पे फिलअप करें तो यहाँ पे एडमिट कार्ड download हो पाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने एप्लीकेशन नंबर फिलअप कर दिया, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ फिलअप कर दिया। यहाँ पे ईमेल आईडी पूछा जा रहा है, यहाँ पे ज़रूरी नहीं है। और आपके पास एप्लीकेशन नंबर नहीं है तो ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। और आपके पास ये, ये एप्लीकेशन नंबर है और डेट ऑफ बर्थ है तो उससे ओपन कर लीजिए, या एप्लीकेशन नंबर या डेट ऑफ बर्थ दोनों में से कोई एक ही फिलअप करिएगा तो हो जाएगा। या एप्लीकेशन नंबर या ईमेल आईडी कोई एक ही फिलअप करना है। उसके बाद सबमिट पर क्लिक करिएगा। सबमिट पर क्लिक क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन पर क्लिक करना है। उसके बाद इसको पढ़ लीजिए। ऐसा बताया गया कि आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं लेकर जाना है, जैसे मोबाइल या ब्लूटूथ या ईयरबड्स या इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स कुछ नहीं। और आप कोई भी लेकर जाते हैं कोई भी चीज़ तो आपकी जिम्मेदारी होगी। और कोई भी पाया जाता है आपके अंदर एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर कोई भी चीज़ पाया जाता है तो आपको दिक्कत हो सकती है, तो इसलिए इस पर अवेयर रहें। और एक बात, आपको इस पर क्लिक करना होगा फर्स्ट टाइम। यहाँ पे क्लिक करिएगा advisory for candidate regarding COVID nineteen, तो इसको क्लिक करके यहाँ से download कर लेना होगा। इसको कोविड एडवाइजरी है, कोविड के बारे में जान लेनी है, उसके बाद ही आपको एग्जाम सेंटर पर आना है। इसके बहुत सारी चीज़ें दी गई तो कितना हम पढ़ कर बताएं, इसको आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और आपको देखिए यहाँ पे ये भी बताया गया है कि कोई भी चीज़ नहीं लाना है और आपको परीक्षा से संबंधित प्रवेश पत्र, फोटो का पहचान पत्र और कोविड नाइन्टीन से संबंधित कोई घोषणा आदि, ये सब लेकर जाना है। तीन चीज़ें आपको मांगी गई है यहाँ पे, प्रवेश पत्र, मूल जैसे आधार कार्ड ले लीजिएगा और कोविड नाइन्टीन से संबंधित कोई घोषणा पत्र आपको डाउनलोड कराया जाएगा वो लेकर जाना है। तो हम बैक करके बाद देख लेते हैं और क्या है, तो इसको पढ़ लीजिए अच्छे से, हिंदी में दिया है कोई दिक्कत नहीं, इंग्लिश में भी है, तो डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे फिर से यहाँ पे सबमिट कर देते हैं, सबमिट करने कहा गया है तो हम इस ओके करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे करा पॉइंट तीन हमने अभी नहीं किया तो इस पर क्लिक कर लेते हैं, ओके डाउनलोड हो गया हमारा, सबमिट करते हैं। सबमिट करते हैं हमारा एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाए, इस तरह से देखने को मिलेगा। यहाँ पे एग्जाम सेंटर आपका चौबीस तारीख देखिए, यहाँ पे चौबीस तारीख को देख सकते हैं और यहाँ दस बजे से जाना है। आपका एग्जाम सेंटर यहाँ पर देखने को मिले, test centre Shivaji science college near Anjani road Nagpur Maharashtra में। आप नीचे comment करके बताइए कि आपका एग्जाम सेंटर कहाँ पर है, ठीक है। नीचे comment करके जरूर हमें बताइएगा। और आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप ये नीचे एक डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो दे देंगे, उसको जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। और ये सारी जानकारी इस पर देखिए, यही है आपका। यहाँ पर आपको दो चीज़, यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर देना है, कैंडिडेट सिग्नेचर, बाकी कैंडिडेट सिग्नेचर आप, आपको अभी नहीं करना, वहाँ पर चाहिएगा तब। और यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन, यही आपको डिक्लेरेशन फॉर्म है, यही आपको प्रिंट आउट कराना है। इस पर आपको नाम हो जाएगा और यहाँ पे सन ऑफ पिता का नाम हो जाएगा, ठीक है। और उसको प्रिंट आउट करा लेना है। यहाँ से प्रिंट आउट प्रिंट पे क्लिक करिएगा तो आपको देखिए पीडीएफ सेव हो जाएगा, पीडीएफ बन जाएगा आपके मोबाइल में ही। देखिए चार पेज का बन रहा है, तो आपको चारों पेज डाउनलोड कर लेना है पीडीएफ के रूप में। पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पे देखिए डाउनलोड हो गया, सेव हो गया। यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पे सेव कर लें तो ये हमारा एडमिट कार्ड डाउनलोड हो गया। और इसको दो चीज़ आपको मिल जाएगी, ये डिक्लेरेशन फॉर्म है, यहाँ पे सिग्नेचर भी करना होगा और ऊपर एडमिट कार्ड और अपने साथ एक आईडी कार्ड ले लीजिए। बस इतना लेकर आपको चले जाना है। कलर जीरोक्स लीजिए या ब्लैक एंड वाइट, यहाँ कुछ नहीं लेकर लिखा गया, आप लेकर जा सकते हैं, ठीक है।